नमस्कार and welcome to BYJU'S Exam Prep. This is me Abhishek Lahkar and on the occasion of 74th Republic Day of India, I want to reach out to all my Indian brothers and sisters. मेरे तरफ से आप सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आज का जो दिन है ये कोई आम दिन नहीं है, ये वो दिन है जिस दिन जवाहरलाल नेहरू जी का सपना था लाहौर में पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन लेते वक्त कि 26 जनवरी वो दिन होगा जहां भारत किसी और के अधीन नहीं होगी। ये हम लोग स्वतंत्रता के तरफ बढ़ने का सबसे पहला स्टेप था एंड उसी चीज़ को उजागर करते हुए हम लोग 74 टाइम्स इस दिन को मना चुकते हैं चुके हैं आज तक। इस देश को विश्व का सबसे महान देश बनाने के लिए बहुत सारे लोगों ने त्याग किया है, अपना सेक्रीफाइस किया है। उन सारे वीरों को एक बार याद करिए, अपना ट्रिब्यूट दीजिएगा। The list goes on, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा आज की ब्रीफ वीडियो में, क्योंकि फ्रीडम स्ट्रगल से लेके रिसेंट के जितने भी अटैक्स होती है हमारे देश के ऊपर, हमारी सॉवरेनिटी के ऊपर, उन सभी लोगों का नाम लेना पॉसिबल नहीं होगा। बट मैं कहना चाहता हूं कि वैसे ही लोगों के लिए, वैसे ही योद्धाओं के लिए आज हमारा भारत अखंड है और शायद विश्व का सबसे बेहतरीन देश भी है। ये देश ना केवल गरीबों के लिए है, ये अमीरों के लिए है, सभी के लिए है, बूढ़ों के लिए है, बच्चों के लिए है, पिछड़े हुए जातों के लिए है और अपर कास्ट ब्राह्मणों के लिए है, हिंदुओं के लिए है, मुसलमानों के लिए है, सभी जातों के लिए ये देश प्रसिद्ध है। ये ऐसा महान देश है जिसमें हर 100 किलोमीटर में इसकी भाषा, इसकी लिपि, इसकी बोलचाल, इसके कपड़े, इसके खान पान बदल जाती है। एंड इस देश को हम लोग कहते हैं a perfect example of unity in diversity. तो गाइस, आज इस वीडियो के माध्यम से इस देश के 26 ऐसे महान माइलस्टोन्स को मैं उजागर करने वाला हूं। 1950 का जो सन था उसको लेके आज तक 2023 तक भारत ने एज अ देश, एज अ कंट्री क्या क्या अचीव किया है to maintain its sovereignty, to maintain its hierarchy in the entire world picture. Let us try to see with this particular video. इसमें कुछ महान फैक्ट्स मैं शेयर करने जा रहा हूं, छोटे मोटे फैक्ट्स नहीं बताने जा रहा हूं, ठीक है। जैसे ताजमहल हम लोग को प्रसिद्ध करती है, बट आजकल <clears throat> एक नया चीज चल रहा है कि भारत के पास विश्व का सबसे टॉलेस्ट स्टैचू है, जिस देश को अंग्रेज हुकूमत हमेशा तोड़नी चाहती थी और तोड़ के इतनी सालों तक हम लोग के ऊपर राज करी, आज उस देश में ही स्टैचू ऑफ यूनिटी नामक पूरे विश्व का सबसे ऊंचा स्टैचू स्थापित है। इससे बढ़िया चीज, इससे बढ़िया मिसाल क्या मिल सकता है किसी भी भारतीय को, भारतीयों को।
इसको स्टैचू ऑफ यूनिटी जो कि गुजरात अहमदाबाद के पास स्थापित है, spring of spring temple Buddha China, ठीक है, फिर Guanyin of Nanshan, Statue of Liberty, Motherland Calls, Christ Remember, इन सारे स्टैचूज को पीछे छोड़ते हुए 182 मीटर्स का विश्व का सबसे ऊंचा स्टैचू है। उसके बाद भारत की अगर इतिहास की बात करें तो विश्व युद्ध के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत ने ये निर्णय लिया कि हम किसी भी सुपर पावर की तरफ नहीं जाएंगे, ना हम रशिया के तरफ रहेंगे, ना हम यूएस के तरफ रहेंगे। आई थिंक नया नया आज़ाद होने के बाद ये बहुत ही एक बोल्ड स्टेप था एंड भारत ने एक नया संस्था एस्टैब्लिश किया जिसका नाम था नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट एंड ये भारत का एक फाउंडिंग मेंबर था। जवाहरलाल नेहरू इस पिक्चर को देख सकते हो, along with president of Ghana, president of Egypt, president of Indonesia and president of Yugoslavia. हम लोग इन देशों ने मिलके ये निर्णय लिया कि भारत किसी भी पावर की तरफ नहीं जाएगा क्योंकि हमें फिर से इस युद्ध के आ, साइकिल में नहीं फंसना था। तो आई थिंक 1950s में ये चीज़ अचीव करना, ठीक है, 1960 61 में ये फाइंड फाउंड हो जाना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है क्योंकि 1950 में हम लोग रिपब्लिक बने एंड 1960 में हम लोग पूरे दुनिया के सबसे जो ताकतवर दो देश थे उनके खिलाफ एक <clears throat> नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट लॉन्च कर दिए थे। उसके बाद अगर भारत की बड़ी अचीवमेंट्स के बारे में बात करी जाए तो 1961 आपको पता है कि भारत आज़ाद तो 47 में ही हो गया था, बट उसके बाद भी पोर्टुगीज गोवा में अपनी हक जमा के बैठी हुई थी। बट पोर्टुगीज को 1961 में अपने देश से मार भगाना अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। पोर्टुगीज आपको पता है they were the first Europeans to visit India, ठीक है, first Europeans to establish their colonising tendencies in India. Vasco da Gama से इसकी शुरुआत होती है। यहाँ पे देख सकते हो <clears throat> फाइनली ये <clears throat> 19 दिसंबर 1961 को जाती है हमारे महान देश से। गोवा में अभी भी बहुत सारे पोर्टुगीज कॉलोनीज हम लोग को देखने को मिलती है। उसके बाद India first sounding rocket launch, ठीक है, उस समय इसरो की स्थापना हुई नहीं थी, 1969 में इसरो एस्टैब्लिश होता है, बट ये रॉकेट लॉन्च जो है 1963 में ही हो गया था, ठीक है, तिरुवनंतपुरम केरला से इसको लॉन्च किया गया था और इसको हमें मिला था फ्रॉम नासा, ठीक है। इस रॉकेट लॉन्च का नाम था, ठीक है, नाइक अपाचे, ठीक है, जो नासा ने हमको प्रोवाइड किया था एंड यहाँ पे आपने देखने को मिला होगा, ठीक है, it is the first sounding rocket launch that India has carried out under the doctor Vikram Bhai Sarabhai, ठीक है, एंड एपीजे अब्दुल कलाम। उसके बाद अगर भारत की महानता के बारे में बात करी जाए, इन पचास इन सॉरी पिचहत्तर सालों में हमने क्या क्या अचीव किया। India's granting asylum to Dalai Lama, <clears throat> आपने पढ़ा होगा 1962 में हमने इंडो चाइना वार में भाग लिया था। एंड इस वार का मुख्य कारण ये भी माना जाता है कि दलाई लामा जो कि तिब्बत का गुरु है, तिब्बत का लीडर है, और तिब्बत को चाइना अवैध तरीके से हड़पना चाहती थी एंड उसके खिलाफ चाइना जैसे एक बृहत देश के खिलाफ भी भारत ने आवाज उठाई। हालांकि हमारे पास क्षमता नहीं थी, बट फिर भी हम लोग हिचकिचाए नहीं एंड तिब्बत के सबसे महान लीडर दलाई लामा को हमने अपने देश में पनाह दी और उस वजह से हमने चाइना के साथ युद्ध भी लड़ा। तो एक तरीके से बहुत ही बोल्ड मूव मैं कहना चाहूंगा कि छोटा होते भी हमारा जिगरा बहुत बड़ा था। चाइना के साथ शायद हम लोग युद्ध करने में उस समय उतना सक्षम नहीं थे, उतनी हमारे पास रिसोर्सेज नहीं थी, बट हमारा जिगरा दूसरों से बहुत बड़ा है। तो गाइस हमेशा याद रखना, हिंदुस्तानी होने का एक ही परिचय है कि आप में बहुत बड़ा जिगरा होना चाहिए। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा अगर आपको इस बात के ऊपर सहमति है। उसके बाद अगर इन 75 सालों में आप पूछोगे सबसे बढ़िया चीज़ क्या है, तो बढ़िया चीज़ दोस्तों यह है कि भारत की आर्म्ड फोर्सेस हमारे को किसी भी एक्सटीरियर थ्रेट से बचाने में मुकम्मल है, ठीक है। चाहे वो आप सिक्सटीज़ की वार्स कह लीजिए, 62 की वार, 65 की इंडो पाकिस्तान वार, सेवेंटीज़ की war Indo Pakistan Indo Bangladesh liberation war, ठीक है, पोखरण टेस्ट 74 में जो किया हमने, कश्मीरी इंसर्जेंसी 1989 में, 1998 में, 1999 में कारगिल वार, ठीक है, फिर पार्लियामेंट अटैक दिसंबर में, फिर 2007 में समझौता एक्सप्रेस बॉम्बिंग, फिर आपकी मुंबई टेरर अटैक्स 2008 में, फिर आपकी 2019 में पुलवामा अटैक, ठीक है, उरी। तो बहुत सारी हमारे ऊपर, हमारे देश के ऊपर हमला हुई है, बट हम उन सारे हमलाओं को एक तरीके से मुंह तोड़ जवाब देने में सक्षम है और हम अपने देश की अखंडता बचा के रखने में सक्षम है। इससे बढ़िया चीज किसी देश के लिए कुछ मेरे हिसाब से हो ही नहीं सकती। फिर आता है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की बात। भारत की अपनी <clears throat> आर्थिक स्थिति को सुधार लाने के लिए एक बहुत ही बड़ी पॉलिसी थी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, जो कि 1990-1991 में करा गया था। एंड उस समय के आर्किटेक्ट थे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी। जी हाँ दोस्तों, मनमोहन सिंह जी के नेतृत्व के अंदर ये एलपीजी की जो रिफॉर्म्स थी, सही में भारत को एक आर्थिक सुपर पावर के रूप में ग्रहण देने के लिए एक बहुत बड़ी स्टेप थी। And I think this is one of the very big things that India has achieved in the last 75 years. Cricketing achievements के बारे में अगर बात करें, स्पोर्ट्स में भी भारत कम नहीं है। एक देश जो कि 1947 में आज़ाद होके तीन तीन वर्ल्ड कप्स जीत चुका है आज के दिन तक, ठीक है। 1983 में ODI world cup, captain was Kapil Dev.
टी ट्वेंटी की वर्ल्ड कप 2007 में captain was M S Dhoni and फिर से 2011 में ओडीआई की world cup under captainship of Mahendra Singh Dhoni. तो तीन तीन बार हमने क्रिकेट की सबसे बड़ी वर्ल्ड कप, हम लोग क्रिकेट में पूरे विश्व में सबसे बढ़िया देश है, इसको कहने में मुझे कोई शक नहीं है। है क्या आपको शक? क्रिकेट में कोई हमको हरा सकता है क्या? बताइएगा कमेंट सेक्शन में। उसके बाद 71 में भारत ये भी शो करती है कि सिर्फ हम लोग अपने लिए नहीं है, हम अपने आसपास की नेबर्स को भी सहायता करने में कोई कसर नहीं छोड़ते। आपको पता था उस समय जब विभाजन हुआ था 47 में, तब पाकिस्तान की दो खंड बनी थी, एक ईस्ट पाकिस्तान एक west Pakistan. West Pakistan east पाकिस्तानियों के ऊपर बहुत सारे अत्याचार करती थी, बहुत सारे आरोप है, रेप करते थे, मर्डर करते थे, उर्दू को इम्पोज कर देते थे, बंगाली को वो लोग लुप्त करना चाहते थे। तो इन सारे चीज़ों के ऊपर, इन सारे अन्यायों के ऊपर भारत ने भी बांग्लादेश को सपोर्ट किया एंड अपनी स्वाधीनता प्राप्त करने में सहायता करी। ठीक है, बहुत सारे ऑपरेशंस करा and Bangladesh liberation of war, Bangladesh liberation war 1971 को फाइट करके बांग्लादेश को और बांग्ला को एक नया भविष्य दिया। तो इससे शो करती है कि भारत अपने लिए सिर्फ नहीं करती है, उसकी जो दिल है वो बहुत बड़ा है, वो दूसरों के लिए भी हार्ट को ओपन कर लेती है। उसके बाद अगर आप कहोगे कि भारत के लिए और क्या-क्या बड़ा मुकाम है, तो 26 मुकामों में आई थिंक न्यूक्लियर वेपन का एक्विजिशन एक बहुत बड़ी चीज़ है। हालांकि हम लोग एनपीटी या आईएईए के मेंबर्स नहीं है, <clears throat> बट फिर भी भारत एक न्यूक्लियर पावर स्टेट है एंड अपने सिटीजन्स को, अपने नागरिक को, अपने देश को बचाने के लिए हम लोग हंड्रेड परसेंट सौ टक्का रेडी है। आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, हमारी जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है, ठीक है, भाभा एटॉमिक रिसर्च होमी भाभा के अंदर ये बनाई गई थी। नेचुरल यूरेनियम को हम लोग अपग्रेड करके कैसे हम लोग इसको न्यूक्लियर पावर में फिशन रिएक्शंस करके अपने आप को बचा सकते हैं। और यहाँ पे पोखरण टेस्ट की एक दृश्य जहाँ पे प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी एक सक्सेसफुल टेस्ट लॉन्च करके हमारे देश को न्यूक्लियर पावर कैपेबल करके रखती है। बहुत लोग इसको नेगेटिवली कहते हैं, बट मैं कहना चाहता हूं कि india इसकी हानिकारक यूज को बचाने के लिए नो फर्स्ट यूज पॉलिसी को भी अपलिफ्ट करती है। एक बहुत ही बढ़िया सिक्योरिटी एंड सेफ्टी का बैलेंस मेंटेन करती है। उसके बाद अगर ओलंपिक्स में कहा जाए तो भारतीय बहुत सारे अचीवमेंट्स कर चुके हैं, ठीक है। इसमें आठ बार हमने हॉकी की ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल लाभ किया है and individual gold level gold medals भी हमने हासिल की है। 2008 की बीजिंग ओलंपिक्स में अभिनव बिंद्रा शूटिंग के लिए एंड 2021 की टोक्यो ओलंपिक्स में नीरज चोपड़ा जैवलिन थ्रो के लिए गोल्ड मेडल हासिल कर चुके हैं। टोटल 10 गोल्ड मेडल हमारे पास है <clears throat> ओलंपिक्स जैसे एक अंतर्राष्ट्रीय खेल, खेल में भी।
उसके बाद 78 में डॉक्टर सुभाष मुखोपाध्याय, ठीक है, जो कि क्रेडिट किए गए थे for development of the science of in vitro fertilization. पहले ऐसा सोचा गया था कि जिन लोगों के पास, ठीक है, कुछ आ, आपकी डिलीवरी में प्रॉब्लम होती है तो उनको गोद भरने का मौका ही नहीं मिलेगा या फिर बच्चा का सुख नहीं मिलेगा। बट इस डॉक्टर ने, साइंटिस्ट ने ऐसा एक तरीका निकाला कि टेस्ट ट्यूब में भी हम बेबीज को फॉर्म करके इन विट्रो फर्टिलाइजेशन करके बच्चा डिलीवर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक बहुत बढ़िया वैज्ञानिक आविष्कार मैं कहना चाहूंगा इसको। एंड भारत आर्थिक, डिफेंस, राजनैतिक और इनोवेटिव साइंस में हर जगह अपनी जगह बना चुकी है। अगर वही सैटेलाइट लॉन्चेस या फिर स्पेस मिशंस की बात करें तो इसरो ने एक साथ 104 सैटेलाइट्स को लॉन्च किया है और ना केवल अपने देश के सैटेलाइट्स बट इसमें अलग-अलग देशों के सैटेलाइट्स भी हमारे यहाँ से लॉन्च करने के लिए प्रेफर करते हैं। रशिया, यूएस जैसे देश भी हमारे इसरो के द्वारा लॉन्च व्हीकल्स के द्वारा, पीएसएलवी के द्वारा इसको लॉन्च करने की एक तरीके से चाह रखते हैं। तो ये शो करता है कि इतने बड़े-बड़े देश अगर हमारे रॉकेट साइंस के ऊपर भरोसा कर रही है तो सही में हमारे साइंटिस्ट बेहतरीन काम कर रहे हैं, भारत का सर आसमान में ऊंचा कर चुके हैं। अगर नोबेल प्राइज की बात करें तो दोस्तों अमर्त्य सेन की बात यहाँ पे उत्थापन होगी ही होगी। ही वाज द, ठीक है, a Nobel laureate in the field of welfare economics and उनको Nobel memorial prize in economic sciences मिला था 1998 में। यहाँ पे देख सकते हो, he is the person Amartya Sen, one of the most brilliant economist in the entire world. उनकी जो डेवलपमेंटल इकोनॉमिक्स है, उनकी जो मॉडल है, उन सारी चीज़ों को अप्लाई करके भारत की इकोनॉमी काफ़ी तौर पे आर्थिक स्थिति बेहतर कर चुकी है। इसके अलावा अगर आप कहोगे तो भारत का एक और बहुत बड़ा <clears throat> कश्मीर का मुद्दा उत्थापन होता है। कश्मीर का मुद्दा एक ऐसा मुद्दा है जिसके माध्यम से हर भारतीय के दिल में खून खौलता है। एंड 1999 में फाइनली पाकिस्तान ने इंट्रूजन करके हमारी सहनशीलता का एक तरीके से टेस्ट ले लिया था। एंड इस, इस टेस्ट को, इस एक्टिविटी को भारतीय सेना मुंहतोड़ जवाब देते हुए कारगिल को अपने हाथ करके, ठीक है, अपनी पोजीशन फाइनल कर चुकी है कि कश्मीर अगर है तो हमारा है और हमारा ही रहेगा। दूध मांगोगे तो खीर देंगे, कश्मीर मांगोगे तो चीर देंगे। तो ये वाली चीज जो है एक तरीके से आप देख सकते हो, कारगिल युद्ध एक बहुत बड़ी मुकाम है, मुझे कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कारगिल में क्या हुआ था, कब क्या हुआ था, यहाँ पे देख सकते हो। बट याद करो उस दिन को, उन वीरों को, कैप्टन विक्रम बत्रा, परमवीर चक्र अवार्डी, उनके नाम पे अंडमान निकोबार में एक आइलैंड भी अभी रीनेम कर दिया गया है। तो कुछ वैसा। फिर सिविल न्यूक्लियर डील, आपको पता है कि भारत ने न्यूक्लियर वेपन्स तो एक्वायर कर ली थी, बट नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का साइन नहीं किया था। एंड इसके द्वारा हमारे जो न्यूक्लियर वेपन है इसको अवैध माना जाएगा वर्ल्ड कम्युनिटी में, इंटरनेशनल कम्युनिटी में, अंतर्राष्ट्रीय समाज में। एंड इस चीज को लेजिटिमेसी देने के लिए हमारे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी ने यूएस के साथ एक सिविल न्यूक्लियर डील साइन करा, जिसके माध्यम से यूएस कहना चाहेगी कि भारत का न्यूक्लियर प्रोग्राम टोटली वैध है, हम लोग इसको लेजिटिमेसी देना चाहेंगे। और इसी के साथ आपको पता है कि अगर यूएस का सपोर्ट अगर है हमारे पास तो ये ऑटोमेटिकली लेजिटिमेट हो ही जाता है। तो ये बहुत बड़ी एक अचीवमेंट थी मुझे लगता है, वरना न्यूक्लियर खतरा हमारे देश के ऊपर बनना रहता। अगर इसमें से कोई भी चीज़ आपको नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मैं आज गहराई में नहीं जा रहा हूँ, 26 ऐसी चीज़ों को बस मैं पुट फॉरवर्ड कर रहा हूँ। अगर एक्सप्लेन करना है किसी भी चीज़ को आप कमेंट में बताइएगा, मैं उसके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा। उसके बाद कोविड वैक्सीनेशन का टाइम आया। भारत पूरे विश्व में सबसे बड़ा वैक्सीनेशन ड्राइव कैरी करने में सक्सेसफुल हुआ, सक्षम हुआ। 200 करोड़ वैक्सीनेशन हमने मुकम्मल किया। Historic and unparalleled achievement with सबका प्रयास। 200 करोड़ यहां पे देख सकते हो वैक्सीन का हमने प्रदान किया, ना केवल भारतीय लोगों को, बट हमने वैक्सीन बांग्लादेश, मालदीव्स, इंडोनेशिया ऐसे देशों में भी, विदेश के देशों में भी भेजा था उनकी सहायता के लिए। उसके साथ Indian origin leaders of the world, अगर आप देखोगे कि भारत और भारतीय लोग ना केवल india में अच्छे जगहों में काम कर रहे हैं, वो अलग-अलग देशों में भी अच्छे पदों में हैं, जैसे कैमला हैरिस यूएस की वाइस प्रेसिडेंट, संतोखी सूरीनाम का प्रेसिडेंट, वेवेल रामकलवान सीशेल्स का प्रेसिडेंट, प्रवीण जुगनौत मॉरिशस का प्रेसिडेंट, हलीमा यकूब सिंगापुर की प्रेसिडेंट, मोहम्मद इरफान अली गुयाना का प्रेसिडेंट, एंटोनियो कोस्टा पोर्टुगाल का प्रेसिडेंट, सॉरी प्राइम मिनिस्टर। तो आप देख सकते हो कि भारतीय लोग ये सारे इंडियन ओरिजिनेटेड पीपल है, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन।
तो भारतीय लोग अपना झंडा सिर्फ देश के अंदर नहीं, देश के बाहर भी गाड़ चुके हैं। और इसके साथ साथ ऋषि सुनाक जी का तो नाम लेने की जरूरत नहीं पड़ती है। जिस देश ने हमको इतने सालों तक कॉलोनाइज किया, उस देश का भी सबसे ऊपरी ऊपर का जो पद है वो भारत का एक लड़का लेके बैठा हुआ है। तो गाइस, इतिहास कुछ वैसी ही चीज है। One of the highest, one of the poorest to highest now. अगर आप भारत की जीडीपी की बात करेंगे, 1950 में जब अंग्रेज हम लोग को छोड़ के गए थे तो विश्व का सबसे गरीब एक प्रकार का देश बना के गई थी। आपको पता है ब्रिटिश ने कितना हम लोग के ऊपर लूटपाट किया था। अंग्रेजों से पहले मडिएवल पीरियड में मध्य भारत में महमूद ऑफ गजनी, गजनवी, मोहम्मद गोरी, अलग-अलग तुर्की और अरब लोगों ने हमारे देश को लूटा। बट फिर भी आज 2023 में भारत विश्व का पांचवा सबसे बड़ा इकोनॉमी होके खड़ा हुआ है। अगर ये प्रगति नहीं है, अगर ये हमारा भारत नहीं है तो क्या है दोस्तों, बताइए मेरे को, इससे बड़ा न्यूज क्या हो सकता है। अगर टेक्नोलॉजी के मामले में बात करोगे तो विश्व का सबसे बड़े-बड़े जो फर्म्स है उसमें भी भारतीय लोग ही चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी कि सबसे ऊपर का जो पद होता है किसी भी कंपनी में उसमें बैठा हुआ है। जैसे एक ऐप है पीडीएफ रीडर खोलने के लिए एडोबी, उसका सीईओ है शांतनु नारायण। एक है मास्टर कार्ड, उसका सीईओ है अजयपाल सिंह बंगा। माइक्रोसॉफ्ट हर कंप्यूटर में जो होता है उसका सीईओ है सत्य नडेला। नोकिया उसका सीईओ है राजीव सूरी। आईबीएम कंप्यूटर्स उसका सीईओ है अरविंद कृष्णा। वी वर्क उसका सीईओ है संदीप मटरानी। पालो ऑल्टो उसका सीईओ है निकेश अरोरा। एंड गूगल जो कि आप लोग सभी लोग जानते होंगे उसका सीईओ भी भारतीय है सुंदर पिचाई। तो दोस्तों गूगल से लेके माइक्रोसॉफ्ट तक सारा भारतीय लोग ही एक तरीके से चला रहे हैं। इससे बेहतरीन न्यूज़ किसी भी इंडियन के लिए आज के दिन में क्या हो सकता है। तो इस republic day में मैंने इसलिए इन सारी चीज़ों को आपके सामने रखा। अगर यूनिकॉर्न्स की बात करें तो स्टार्टअप कल्चर में भी भारत थर्ड हाईएस्ट विश्व का कंट्री है जिसमें इतने सारे बेहतरीन कंपनियां हमारी उभरती हुई आर्थिक स्थिति को बढ़ावा देके आगे बढ़ा रही है, हमारे देश को आगे लेके जा रही है।
ऑस्कर अवार्ड्स में अगर आप बोलोगे तो वहां भी भारतीय लोग पीछे नहीं हैं। सबसे पहला Bhanu Athaiya best costume design 1982 में। ये सारे ऑस्कर अवार्डीज है दोस्तों। एंटरटेनमेंट सेक्टर के, एंटरटेनमेंट जगत का सबसे बड़ा अवार्ड इसको कहा जाता है। Satyajit Ray honorary award 1992, Resul Pookutty best sound mixing 2009, Gulzar best original song 2009 and A R Rahman best original score and best original song 2009। तो ऑस्कर में भी भारतीय लोग पीछे नहीं है दोस्तों। आपको प्रेरणा मिलना चाहिए कि आप भी ऐसा कुछ कर दिखाओगे, भारत के लिए एक गर्व लाओगे। डिजिटल india, भारत हालांकि कहा जाता है कि इस देश में रूरल कल्चर है, बट मैं कहना चाहता हूं कि भारत के गांव में भी आज घर घर में मोबाइल फोन है, इंटरनेट है, इलेक्ट्रिसिटी है। ठीक है, my government app users 81 lakhs है, ई हॉस्पिटल ट्रांजैक्शंस 10 करोड़ लोग करते हैं, कॉमन सर्विस सेंटर्स का इस्तेमाल 3.5 लाख लोग, आधार कार्ड जनरेट 123 करोड़ लोग, डिजी लॉकर फैसिलिटी 3 करोड़ लोग। तो आप देख सकते हो कि भारत आजकल डिजिटल ट्रांजैक्शंस को कितना बढ़ावा दे चुकी है एंड डिजिटल लिटरेसी के तरफ भी हम लोग पीछे नहीं हैं। प्राइवेट स्पेस मिशंस के मामले में आज का बड़ा मुद्दा है कि स्पेसएक्स जैसे इलॉन मस्क की कंपनी प्राइवेट कंपनी होके भी स्पेस में मिशन भेज रही है, तो भारत भी पीछे नहीं है। इसरो तो कर ही रही है, बट उसके पीछे पीछे एरोस्पेस स्काईरूट जैसे कंपनियां भी अपनी प्राइवेट मिशन भेज रही है एंड भेज चुकी है विक्रम वन जो मिशन था। तो प्राइवेट कंपनी भी स्पेस में जाने की, ये भारतीय लड़का है नागा भारत दाका एंड पावन चंदना, भारतीय खून भारतीय दिमाग, तो भारतीय होने पे आपको गर्व होना चाहिए दोस्तों। भारत के लिए काम करो, कुछ ऐसा कर जाओ कि भारत गर्व हो, गर्व करे आपके ऊपर। उसके बाद महिलाओं का सशक्तिकरण, हमारे देश को बहुत लोग कहते थे कि हम महिलाओं को चार दीवारी के अंदर रखते थे, सशक्तिकरण नहीं करते थे, उनको अपना हक नहीं देते थे। उस चीज का भी मुंह तोड़ जवाब देते हुए 2007 में इस देश का सबसे जो बड़ा पद है, फर्स्ट सिटीजन ऑफ india जिसको कहते हैं, इस देश का राष्ट्रपति का पद भी एक महिला के नाम कर दिया है। इससे बड़ा मिसाल हम लोग क्या खड़ा कर सकते हैं कि महिलाओं को भी इस देश में समान हक मिलता है और सशक्तिकरण करने में कोई कसर भारत सरकार छोड़ नहीं रही है। तो गाइस, इन 75 सालों में आपने देखा कि कितनी सारी चीजें हमने अचीव की। And last but not the least, इस देश की सबसे जो महान चीज मुझे लगती है कि शिक्षा का व्यवस्था हम लोग मुफ्त का प्रोवाइड करते हैं 6 से 14 साल की उम्र के बीच। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, आर्टिकल 21 A of the constitution part 3, that is a fundamental right. अगर ये उल्लंघन होता है तो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट जाके आप इसकी जस्टिस ले पाएंगे। तो एक तका, एक प्रकार से सबसे बेहतरीन चीज मुझे लगती है कि राइट टू एजुकेशन भी हर गरीब बच्चे को यहाँ पे पार्लियामेंट द्वारा प्रदान की जाती है। तो गाइस आज का वीडियो में इतना ही था। 26 सबसे हैरतअंगेज चीज़ों को मैंने आपके सामने रखा। I believe इसी के साथ आपको बहुत एक अच्छा मोटिवेशन मिला होगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा and I will see you there in another video. Until then, जय हिंद, जय भारत।